नमस्कार, सत श्री अकाल, सलाम, एहतराम करता हूं, सुस्वागतम करता हूं। Welcome to Suhana Safar with Annu Kapoor, only on ninety two point seven Big F M. कहानियों का सिलसिला है, कहानियों से जुड़े हुए गाने होते हैं, गाना लीड करता है एक दूसरी कहानी की तरफ। तो आज की पहली कहानी है कि कौन था वो छोटा सा मासूम बच्चा जिसकी मां उसे प्यार दुलार करने के लिए तड़पती रही, लेकिन अपने करीब आने की इजाजत नहीं दी। ये मार्मिक किस्सा सुनाऊंगा, ये होगी पहली कहानी। दूसरी कहानी में राजकुमार हिरानी का वो ख्वाब जो पूरा ना हो सका। हमारे रेगुलर सेगमेंट्स में तुमने पुकारा और हम चले आए, दिल ने फिर याद किया। आज दिल याद करेगा प्रसिद्ध निर्माता निर्देशक श्री एल वी प्रसाद को। फिल्मी मिस्टेक में आज चर्चा होगी उस फिल्म की जिसका नाम है चेन्नई एक्सप्रेस, और अंत में हमारे श्रोता अभिनंदन झा के प्रश्न का उत्तर। अगर आप तैयार हों तो शुरू करते हैं आज का Suhana Safar With Annu Kapoor. बात है उन्नीस सौ तैंतालीस की। इंदौर रियासत में एक पुलिस अधिकारी हुआ करते थे। इसमें शरीफ, नाम अब्दुल रशीद खान। शहर के पलासिया इलाके में उनका शानदार घर था। नेक और खूबसूरत बीवी बेगम सिद्दीका, तीन बेटियां और चार बेटे, एक खुशहाल परिवार। सबसे छोटा बेटा पूरे परिवार की आंखों का तारा था। सिद्दीका की तो जान बसती थी इस नन्हे दुलारे में, लेकिन अचानक एक ऐसा राज खुला, या यूं कहें कि किसी की नजर लग गई, जिसकी वजह से बेगम की जिंदगानी ही बदल गई। बच्चे उसकी आंखों के सामने होते तो थे, लेकिन सिद्दीका उन्हें अपने पास बुलाकर ना तो कलेजे से लगा पाती ना प्यार कर पाती। छोटा बेटा समझ नहीं पा रहा था कि अचानक अम्मी इतना बदल क्यों गई, कलेजे से क्यों नहीं लगाती, शरारत करता हूं डांटती क्यों नहीं, सिर्फ दूर से देखकर टुकुर टुकुर निहारती रहती हैं। और इधर सिद्दीका ने स्वयं को एक कमरे में कैद कर लिया था। बच्चों को समझ नहीं आ रहा था अम्मी इस तरह से बंद क्यों हो गई हैं। ये सात साल का छोटा बेटा दिल में तरह तरह की बातें सोचता, लेकिन जो कुछ हो रहा था उसकी समझ से पार था। एक दिन छोटा बेटा खाना खा रहा था, नौकरानी भागती हुई आई, कहा अम्मी तुमको बुला रही हैं। बेटा खुश हो गया कि अम्मी ने बुलाया है अपने पास। वो खाना छोड़कर दौड़ पड़ा अपनी अम्मा की तरफ, लेकिन सिद्दीका ने इससे पहले कि वो कलेजे से लग जाता, अपने करीब आने से दस कदम पहले ही रोक दिया।
बच्चा ठिठक गया। सिद्दीका एक टक उसे निहारती रही, तड़प रही थी अपने कलेजे के टुकड़े को कलेजे से लगाने के लिए। बच्चा भी तड़प उठा मां की गोद में जाने के लिए। सिद्दीका ने बड़ी मुश्किल से अपने जज्बात पर काबू पाया। आंखों से आंसू छलक पड़े। ये मासूम बच्चा समझ नहीं पा रहा था कि मां क्यों रोने लगी। बच्चे की कैफियत देखकर सिद्दीका के सब्र का बांध टूट गया। वो भागकर अपने कमरे में चली गई और दरवाजा बंद कर लिया। और इस घटना के कुछ दिनों बाद ही सिद्दीका दुनिया से चली गई। ये मासूम नन्हा अबोध बच्चा इसी उधेड़ बुन में लगा रहा कि उसे प्यार करने वाली मां इतनी बेबस और मजबूर क्यों हो गई थी और कहां चली गई मां। जब बड़ा हुआ, चौदह पंद्रह साल की उम्र में उसे अपनी अम्मी की बेबसी का एहसास हुआ। उसकी मां को टी बी हुआ था, जो उस जमाने में लाइलाज बीमारी समझी जाती थी, छूत की बीमारी समझी जाती थी। इसीलिए मां ने खुद को कैद कर लिया था, बच्चों को अपने पास आने नहीं देती थी, बस दूर से निहारती रहती थी, रोती रहती थी। अपनी अम्मी की बेबसी का सबब जानकर वो बच्चा खूब रोया और दुआएं करता रहा कि किसी की मां को कभी भी ऐसी बीमारी ना हो जिसकी वजह से बच्चे मां के प्यार को तरसें, कोई बच्चा अपनी मां से कभी दूर ना हो। बड़ा हुआ, वक्त बड़े बड़े घाव जख्म भर देता है। ये बच्चा बड़ा हुआ, फिल्मों में आ गया और अपनी एक फिल्म में उसने उसी मां सिद्दीका के लिए, शायद तसव्वुर में वही मां का दीदार होगा, एक डायलॉग लिखा था। जब फिल्म का हीरो शशि कपूर से कहता है तुम्हारे पास क्या है, तो शशि कपूर कहता है मेरे पास मां है। ये वो बच्चा था सिद्दीका का जिसे आज हम सलीम खान के नाम से जानते हैं। राजकुमार हिरानी ने बचपन से ही एक ख्वाब सजा कर रखा था कि वो फिल्मों में काम करेंगे, एक्टिंग करेंगे। नागपुर में पढ़ रहे थे तो कॉलेज में होने वाले प्ले में हिस्सा लेकर एक्टिंग का शौक पूरा कर लिया करते थे। पढ़ाई खत्म हुई तो पिता की बात मानते हुए उन्हीं का बिजनेस संभालने में लग गए, लेकिन दिल में एक चुभन बाकी थी एक्टर ना बन पाने की, फिल्मों में काम ना कर पाने की। बेटा अपने पिता को खुश करने के लिए, उनके आदर में, उनके लिहाज में वो अपने ख्वाबों को भुलाने में लगा था। मगर पिता समझ गए कि बेटे की ख्वाहिशात कुछ और हैं। सो पिता खुद एक दिन एक फोटो स्टूडियो में राजकुमार हिरानी का पोर्टफोलियो बनवाने चले गए। बेटे को पैसे दिए और कहा, जाओ बंबई के किसी एक्टिंग स्कूल में दाखिला ले लो, एक्टिंग सीखो। ये बच्चा राजकुमार हिरानी खुशी खुशी आ पहुंचा बंबई अपने ख्वाबों को पूरा करने के लिए। लेकिन जिस एक्टिंग स्कूल में दाखिला लेना था वहां उन्होंने कहा कि आप अगले साल आइएगा, हमारा तो कोर्स शुरू हो चुका है। लिहाजा हिरानी तीन दिन बाद वापस घर लौट गए। मायूस लौटता देख पिता को बहुत बुरा लगा। उन्होंने कहा, कोई बात नहीं, ये और पैसे लो और एडमिशन ले लो film and television institute Poona में। ऐसा ही हुआ। अब की बार राजकुमार हिरानी जोश और खरोश के साथ पुणे पहुंच गए। यहां पहुंचकर भी पता चला कि एक्टिंग कोर्स का एडमिशन बंद हो गया है। लीजिए साहब, निराशा फिर हाथ लग गई। लेकिन तभी एक आइडिया आया। राजकुमार हिरानी ने सोचा, एफ टी I I तक आकर वापस लौटने का कोई मतलब नहीं है, एक्टिंग में नहीं तो चलो डायरेक्शन का कोर्स कर लेता हूं। वहां फैकल्टी में एडमिशन लेने पहुंचे तो पता चला इतने ज्यादा एप्लीकेशंस आ चुके हैं कि उनका चांस लगना बहुत मुश्किल है। हालात ने राजकुमार को मजबूत बना दिया था, इसलिए जिद पकड़ ली कि एफ टी I I में एडमिशन लेकर ही जाऊंगा। जांचा कुरेदा तो पता चला कि एडिटिंग के कोर्स में ज्यादा एप्लीकेशंस नहीं थी, जगह खाली थी, भर दिया फॉर्म, मिल गया एडमिशन। हिरानी एक्टिंग के ख्वाब को ताक पर रखकर एडिटिंग सीखने लगे और स्कॉलरशिप भी मिल गई। उसके बाद जो हुआ वो कहते ना, रेस्ट is history. लेकिन एक्टिंग का ख्वाब अभी भी पूरा नहीं हुआ है। राजकुमार हिरानी का एक्टिंग का ख्वाब हो सकता है annu kapoor जब फिल्म बनाए तो उसमें पूरा हो जाए।
हेलो
हेलो, नमस्कार, annu kapoor बोल रहा हूँ। आप कौन सा बोल रहे हैं?
करण टंडन बात कर रहा हूँ सर, खन्ना पंजाब से।
अच्छा अच्छा, ओहो हो, करण टंडन, ओहो खन्ना तो एक विलेज है, ये जलंधर ਦੇ ਅੱਗੇ ਹੈਗਾ,
ਇਹ ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੇ ਕੋਲ ਆ ਭਾਜੀ।
ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੇ ਕੋਲ ਹੈਗਾ, ਲੁਧਿਆਣਾ ਤੇ ਜਲੰਧਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗਾ ਨਾ ਇਹ ਖੰਨਾ।
ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ। ਇਹ ਹੈਗਾ ਇਹ ਭਾਜੀ ਆਪਣਾ ਅੰਬਾਲਾ ਔਰ ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਜੀ।
ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਆਏ ਹਾਏ ਹਾਏ ਹਾਏ, ਖੰਨਾ।
ਹਾਂਜੀ, ਹਾਈਵੇ ਤੇ ਹੀ ਹੈ ਸਰ।
ਅੱਛਾ ਜੀ, ਹਾਈ ਪਤਾ ਮੈਨੂੰ, ਪਤਾ ਹੈ ਮੈਨੂੰ, ਆਏ ਆਏ,
ਹਾਂਜੀ ਸਰ, ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਫੈਨ ਆ ਤੁਹਾਡਾ ਜੀ। ਮੈਂ ਅੰਤਾਕਸ਼ਰੀ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰ ਰਿਹਾ।
Thank you ਜੀ ਟੰਡਨ ਸਾਹਿਬ। ਕਿੱਥੇ ਖੰਨਾ ਹੀ ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ? ਬਿਜ਼ਨਸ ਹੈਗਾ, ਜੌਬ ਹੈਗੀ, ਕੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤੁਸੀਂ?
ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਜੌਬ ਹੈ ਜੀ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਸਟੇਟ ਬੈਂਕ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬ੍ਰਾਂਚ ਮੈਨੇਜਰ ਹਾਂ।
ਅੱਛਾ ਜੀ, ਅਰੇ ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ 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 ਸਰ ਜੀ, ਬੜਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਚੰਗਾ ਲੱਗਿਆ ਟੰਡਨ ਸਾਹਿਬ।
ਹਾਂਜੀ ਸਰ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਆਫਿਸ ਜਾਂਦਾ ਨਾ ਜੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਸੁਬਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆਉਂਦਾ Suhana Safar With Annu Kapoor, ਸੁਬਹ ਦਸ ਵਜੇ, ਮੈਂ ਫੋਲੋ ਕਰਦਾ ਸਰ.
ਹਾਂਜੀ ਜੀ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਸਰ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਟੰਡਨ ਸਾਹਿਬ। ਹੋਰ ਕੁਝ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ?
Thank you very much sir, thank you.
ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕੁਝ ਵੀ, ਕੋਈ ਵੀ ਗੱਲ ਹੋਏ ਤੁਹਾਡੀ, ਉਹ ਕਹਿ ਲਓ ਅੱਜ।
ਬਿਲਕੁਲ ਸਰ, ਬਿਲਕੁਲ ਸਰ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਇਹੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸਰ, ਨਸ਼ਾਖੋਰੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਧਿਅਮ ਰਾਹੀਂ ਨਾ ਇੱਕ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹ ਰਿਹਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਦੱਸਣਾ ਚਾਹ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਹੈਗਾ, ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਿਆ, ਕੰਮਕਾਰ ਤੇ ਲੱਗੋ।
हाँ जी, हाँ हाँ जी।
ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਇਹੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਨਸ਼ੇ ਤਿਆਗੋ ਔਰ ਆਪਣੇ ਕੰਮਕਾਰ ਮਿਹਨਤ ਕਰੋ ਸਰ।
मेरे सभी बानवे पॉइंट सात big fm के सभी श्रोताओं को मैं बताना चाहता हूं कि आज लाइन पे मेरे साथ खन्ना पंजाब के, ये एक जगह का नाम है खन्ना, ये खत्रियों की जगह है पंजाब में, वहां के श्री करण टंडन जो एस बी आई के जनरल मैनेजर है वो लाइन पे मेरे साथ हैं। पंजाबी भाषा में उन्होंने अपने दिल के जज्बात का इजहार किया है और हाथ जोड़ के विनती की है सभी बहन भाइयों से, सभी छोटे छोटे बच्चों से, जवानों से कि कृपया नशे से दूर रहें। ये नशा आपको, आपके जीवन को, आपके परिवार को पताल के गर्त में डाल देगा। नशे से दूर रहें, स्वस्थ जीवन बिताएं, यही विनती है। ठीक है टंडन साहब,
बहुत अच्छा लगा sir, thank you very much sir.
ਤੁਹਾਡੀ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਕੋਈ ਗਾਣੇ ਦੀ?
हम आपके कौन दा कोई भी गाना सुना दो sir, हम big fan of sir.
okay okay, Karan Tandon साहब की फरमाइश पे सलमान खान का ये गाना। दिल ने फिर याद किया, आज दिल याद करेगा प्रसिद्ध निर्माता निर्देशक स्वर्गीय एल वी प्रसाद को। एल वी प्रसाद आंध्र प्रदेश के एक गांव में सत्रह जनवरी उन्नीस सौ आठ को जन्मे। किसान का परिवार। जन्म का नाम रखा गया अक्किनेनी लक्ष्मी वारा प्रसाद राव। बचपन से ही एल वी प्रसाद को अध्ययन में कोई खास रुचि नहीं थी। बहुत अल्पायु में ही वो नाटकों और नृत्य मंडलियों की तरफ आकर्षित होने लगे। स्कूल से भागकर नाटक वालों के साथ घूमते रहते और इसी चक्कर में एक दिन घर छोड़कर बंबई आ गए फिल्मों में काम करने। ये दौर था मूक फिल्मों का, साइलेंट फिल्म्स का। दादर के कोहिनूर स्टूडियो में काम की तलाश में लगे थे, लेकिन मुश्किल ये थी कि वो ना तो हिंदी बोल पाते थे और ना ही इंग्लिश, इसलिए काम मिलने में बहुत मुश्किल हो रही थी। तो कुछ करने के लिए, जीवन यापन के लिए, पेट भरने के लिए वहीं पास में एक दर्जी की दुकान पर साफ सफाई का काम करना शुरू कर दिया। खाने पीने और रहने का जुगाड़ हो गया, लेकिन साथ साथ कॉन्शियस एफर्ट के साथ हिंदी सीखने की कोशिश करने लगे। कुछ महीनों बाद किस्मत मुस्कुराई, मेहनत रंग लाई और उन्हें वीनस फिल्म कंपनी में ऑफिस बॉय का काम मिल गया। फिर इंडिया पिक्चर में नौकरी पाली, वहां भी वो ऑफिस बॉय ही थे, लेकिन अपने मधुर स्वभाव से उन्होंने सबका दिल जीत लिया और वहां से अख्तर नवाज ने उन्हें silent film Star of the East में एक छोटा सा रोल करने का मौका भी दे दिया। तत्पश्चात भारत की पहली बोलती फिल्म आलमारा में उन्हें एक चरित्र निभाने का मौका मिल गया। उसके बाद उसी साल एल वी प्रसाद को तमिल की पहली टॉकी फिल्म कालिदास और तेलुगु की पहली टॉकी फिल्म भक्त प्रहलाद में भी काम मिल गया।
एल वी प्रसाद ने आगे चलकर एक्टिंग छोड़ दी और निर्देशक अली शाह के असिस्टेंट बन गए। यहां डायरेक्शन पर हाथ साफ किया, समझा। दो चार हिंदी और तेलुगु की फिल्मों में असिस्टेंट का काम करने के बाद उन्नीस सौ छियालीस में उन्होंने तेलुगु फिल्म गृह प्रवेशम से डायरेक्शन के क्षेत्र में कदम रखा। फिल्म की कामयाबी ने एल वी प्रसाद को स्थापित कर दिया, अलग पहचान दिलवाई और तेलुगु और तमिल फिल्मों में अपना एक आला मकाम बना लिया उन्होंने। उन्नीस सौ सत्तावन में उन्होंने मीना कुमारी और राज कपूर को लेकर पहली एक हिंदी फिल्म डायरेक्ट की, शारदा। तत्पश्चात मिस मैरी, छोटी बहन, बेटी बेटे, जीने की राह, ऐसी कमाल की फिल्मों का निर्देशन किया और ससुराल, मिलन, राजा और रंक, एक दूजे के लिए, मेरा घर मेरे बच्चे जैसी फिल्मों को प्रोड्यूस भी किया। एल वी प्रसाद ने तमिल, तेलुगु और हिंदी के अलावा बंगला, उड़िया, मलयालम और कन्नड़ भाषा की फिल्मों का भी निर्माण और निर्देशन किया और पांच फिल्में लिखी भी एज ए राइटर। स्वर्गीय एल वी प्रसाद को तेलुगु और तमिल सिनेमा का पितामह कहा जाता है। सिनेमा में उनके अभूतपूर्व योगदान के लिए उन्नीस सौ बयासी में उन्हें दादा साहब फाल्के अवार्ड से सम्मानित किया गया। उन्होंने हैदराबाद में एक आंख के अस्पताल का निर्माण भी किया, जो आज एशिया के one of the best eye hospital के रूप में स्थापित है। बाईस जून उन्नीस सौ तिरानवे को छियासी वर्ष की अवस्था में वो इस नश्वर शरीर से, इस नश्वर संसार से विदा हो गए। आज इस सेगमेंट में हमने बहुत आदर, प्रेम और सम्मान के साथ देश के एक महान निर्माता, निर्देशक, कलाकार को याद किया। वो आज हमारे बीच में नहीं है, परंतु अगर उनके परिवार का कोई सदस्य, मित्र, बंधु बांधव सुन रहे हों तो ये सनद रहे कि हमने स्वर्गीय एल वी प्रसाद को बहुत ही आदर और सम्मान के साथ श्रद्धांजलि प्रस्तुत की। उन्हें, उनकी आत्मा को हमारे प्रणाम स्वीकार हों। और अब बारी है फिल्मी मिस्टेक की। फिल्म है चेन्नई एक्सप्रेस। डायरेक्टर रोहित शेट्टी ने शाहरुख खान, दीपिका पादुकोण को लेकर एक फिल्म बनाई, चेन्नई एक्सप्रेस। उसकी फिल्मी मिस्टेक।
My self Rahul, चालीस साल का हो गया हूं और नॉर्मली इस एज तक हर किसी की लाइफ में एक आधा बड़ा ट्विस्ट तो आ ही जाता है। मेरी लाइफ में भी एक ट्विस्ट आया, बहुत बड़ा ट्विस्ट, जिससे मेरी लाइफ ही बदल गई।
टी सी के साथ जो हुई तुम उसका सोलो विटनेस, इसलिए तुम हमारा साथ कुंभन गांव जाती चेन्नई एक्सप्रेस ले।
चेन्नई एक्सप्रेस में दीपिका पादुकोण को टिपिकल तमिल परिवार की टिपिकल लड़की बताया गया है। दक्षिण भारत में लड़कियों की जब नाक छेदी जाती है तो वहां पर सीधे हाथ की तरफ की नाक छेदी जाती है, मतलब राइट हैंड। उत्तर भारत में उल्टे हाथ बाईं तरफ की जो नॉस्ट्रल्स होते हैं उनको पियर्स किया जाता है। पूरी फिल्म में तमिल परिवेश है, टिपिकल तमिल परिवार है। दीपिका भी पूरी तरह से तमिल रंग में रंगी दिखाई गई है। फिल्म में दीपिका के पूरे परिवार की महिलाएं, बच्ची से लेकर बूढ़ी औरत तक सभी की दाईं नाक पियर्स्ड है, छेदी गई है, लेकिन दीपिका बाईं तरफ है। ये बड़ी माइन्यूट मिस्टेक है, माइन्यूटली ऑब्जर्व किया है, लेकिन ये हमारे एक श्रोता ने ही हम तक पहुंचाया है। मिस्टेक तो मिस्टेक है। सिविल लाइंस पटना के अभिनंदन झा ने पूछा है कि प्रसिद्ध अभिनेता रोशन सेठ का विवाह किसके साथ हुआ था? जनाब, शायद आपने इसलिए पूछा कि रोशन सेठ का जन्म पाटलिपुत्र यानी बिहार की राजधानी पटना में ही हुआ था। उन्होंने हॉलीवुड की बहुत सारी फिल्मों में काम भी किया और रोशन सेठ का विवाह हुआ था पद्मश्री से सम्मानित लेखिका और फोटोग्राफर पेपिता सेठ से, लेकिन दुर्भाग्यवश दो हज़ार चार में ये संबंध विच्छेद हो गया। मुझे उम्मीद है कि हमारे उत्तर से आप संतुष्ट होंगे। इस सिलसिले में आप श्रोताओं के पास कोई और हो सुझाव, जवाब हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। आज के लिए इतना ही। मैं नतमस्तक हूं आपके प्रेम के सामने, सरखम है तेग़ अबरू दिलबर के सामने, गर्दन झुकी है यार के खंजर के सामने। मेरे प्रणाम स्वीकार करें, सलाम कबूल करें। चलता हूं, फिर मुलाकात होगी उस प्रोग्राम में जिसका नाम है Suhana Safar With Annu Kapoor. जय हिंद, वंदे मातरम।